नमस्कार, भारत के पहले digital mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। निर्भया केस के दोषी विनय ने तिहाड़ जेल में की खुदकुशी की कोशिश, गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती। निर्भया की मां बोली, कर्मों की मिल रही है सजा। पीओके के आतंक पीड़ितों को भी मुआवजा देगी मोदी सरकार, पीएमओ में राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने दी जानकारी। स्मृति ईरानी का खुलासा, Jet Airways ने नौकरी देने से किया था इनकार, कहा उनका व्यक्तित्व कुछ खास नहीं, इसलिए नहीं मिली थी नौकरी। जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम गुलाम नबी आजाद का बयान, हालात पर काबू नहीं पाया तो होंगे उन्नीस के बंटवारे जैसे हालात। और देश भर में आज जन्माष्टमी पर्व की धूम, मंदिरों में जुटे रहे हजारों श्रद्धालु। कृष्ण भूमि मथुरा में किए गए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। राष्ट्रपति मुखर्जी ने देशवासियों को दी जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ। दिल्ली में हुए निर्भया गैंगरेप के दोषी विनय शर्मा ने तिहाड़ जेल में आत्महत्या की कोशिश की है। उसने पहले जहाँ कुछ दवाइयाँ खा ली, वहीं बाद में तौलिए को गले में बांधकर मारने की कोशिश की। वहीं बाद में तौलिए को गले में बांधकर मरने की कोशिश की। विनय तिहाड़ के जेल नंबर आठ में बंद था। उसे गंभीर हालत में दीनदयाल अस्पताल में भर्ती किया गया है। बता दें कि 16 दिसंबर 2012 को देश को झकझोर देने वाली गैंगरेप की इस वारदात का मुख्य आरोपी राम सिंह ने भी तिहाड़ में ही आत्महत्या कर ली थी। राम सिंह का शव 11 मार्च 2013 को तिहाड़ जेल के सेल में फंदे से लटका मिला था। सिंह की खुदकुशी के बाद जेल प्रशासन पर कैदियों की सुरक्षा को लेकर कई सवाल खड़े हुए थे। वहीं अब विनय की वहीं अब विनय की कोशिश ने एक बार फिर जेल प्रबंधन को निशाने पर ला दिया है। पीएम मोदी ने पाकिस्तान को एक और बड़ा न... पीएम मोदी ने पाकिस्तान को एक और बड़ा नीतिगत झटका दिया है। केंद्र कैबिनेट ने बुधवार को जहाँ एक और आतंकी हमलों और गोलीबारी में मारे गए लोगों के परिवार को मिलने वाले मुआवजे की राशि बढ़ा दी है, वहीं पहली बार सीमा पर पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर के लोगों को भी मुआवजा देने का फैसला किया। पीएम मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में ये फैसला लिया गया। इसके साथ ही नक्सली हिंसा और सांप्रदायिक हिंसा में मारे जाने वालों के परिवार को मिलने वाले मुआवजे में भी भारी बढ़ोतरी की गई है। फैसले की जानकारी देते हुए पीएमओ में रक्षा फैसले की जानकारी देते हुए पीएमओ में राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा, ये मुआवजा पाकिस्तान अधिकृत जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए भी है, लेकिन मौजूदा हालात में उन्हें ये नहीं दिया जा सकता है। जम्मू कश्मीर में हालात सुधारने के लिए केंद्र सरकार कड़े कदम उठाने की तैयारी में है। सूत्रों की माने तो केंद्र घाटी में शांति बहाली के लिए राज्यपाल शासन लगाने का फैसला ले सकता है।
दरअसल केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के हालात सुधारने के लिए ज़िम्मेदारी राज्य की पीडीपी बीजेपी सरकार को सौंपी थी, लेकिन सूत्रों के अनुसार केंद्र अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करेगा। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह दो दिन के दौरे पर जम्मू कश्मीर में हैं। सूत्रों के अनुसार केंद्र राजनाथ सिंह के दिल्ली आने के बाद ही केंद्र सरकार कड़ा फैसला करने की तैयारी में है। महीने के अंत तक जम्मू कश्मीर में चल रही अशांति को 50 दिन से ऊपर हो जाएँगे। कानून व्यवस्था राज्य का मुद्दा है और राज्य सरकार ने भी अपनी ओर से कई कदम उठाए हैं, जिन पर केंद्र सरकार लगातार इन कदमों पर नज़र रखे हुए हैं। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेता विपक्ष गुलाम नबी आज़ाद ने कश्मीर के हालात पर दो टुक टिप्पणी की है। उन्होंने कहा कि 50 दिन होने को हैं, कर्फ्यू अब 24 घंटे लागू है, घाटी में पेट्रोल पहुँच नहीं रहा और कश्मीर में परेशानियाँ आम जन की कमर तोड़ रही है। यही नहीं, उन्होंने कहा कि अगर हालात काबू नहीं किए गए तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे जैसे हालात हो सकते हैं। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि केंद्र सरकार मुद्दे पर कुछ नहीं बोल रही। पीएम मोदी कश्मीर पर कैबिनेट की बैठक नहीं बुलाते, शांति की अपील नहीं करते। यही हालत रहे यही हालात रहे तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे का नजारा हो सकता है। उन्होंने आगे कहा, उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारे की राजनीति हुई थी, बहुत लोग मरे थे, बेघर हुए थे, बर्बादी का आलम दिल दुखाने वाला नहीं, भूकंप जैसा था। आज के दौर में जिस तरह से बांटने की राजनीति हो रही है, अगर उस पर काबू नहीं पाया गया तो हालात सन उन्नीस सौ सैंतालीस की त्रासदी जैसे हो सकते हैं। दिल्ली प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष सतीश उपाध्याय ने आरोप लगाया है कि केजरीवाल सरकार भी शीला सरकार की तरह भ्रष्ट है। इस सरकार के मुखिया और उप मुखिया दोनों भ्रष्टाचार को लगातार बढ़ावा देते रहे हैं। सतीश उपाध्याय ने दिल्ली शहरी आश्रय सुधार बोर्ड के भलस्वा स्थित एक भूखंड को एक निजी बिल्डर को सौंपने के मामले में दिल्ली सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाया कि अरबों रुपए के इस जमीन घोटाले में डॉक्टर नावलेंद्र कुमार सिंह अधिकारी को मुख्यतः दोषी पाया गया है। वह उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के बेहद नजदीकी रहे हैं। डीयूएसआईबी की जमीन के घोटाले में उप मुख्यमंत्री की पोल खोलने के लिए आंदोलन चलाया जाएगा। उन्होंने कहा कि डॉक्टर नावलेंद्र कुमार सिंह शीला दीक्षित सरकार के समय भलस्वा से जुड़े मॉडल टाउन के एसडीएम थे और तब भी जमीन के मामले में भी अनियमितताओं के आरोप लगे थे। जेएनयू में राष्ट्रगान के दौरान छात्रों की कम संख्या से उपजे विवाद पर जेएनयू प्रशासन की तरफ से जवाब भेजा गया है। एक प्रेस रिलीज के जरिए बताया गया है कि छात्रों की उपस्थिति अच्छी खासी थी, साथ ही कुछ तस्वीरें भी भेजी गई है जिनके जरिए दिखाया गया है कि टीचर प्रोफेसरों से लेकर स्टूडेंट्स भी इस राष्ट्रगान में शामिल हुए थे। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की पीआरओ पूनम कुदेशिया ने पूरी जानकारी दी और कहा कि वाइस चांसलर के नेतृत्व में विश्वविद्यालय में ये पूरा कार्यक्रम सफलतापूर्वक आयोजित किया गया। 23 अगस्त को हुए राष्ट्रगान कार्यक्रम में छात्रों की कम उपस्थिति को लेकर कई जगह खबरें छपी थी।
जिसके बाद जेएनयू प्रशासन ने इस बात का पूरी तरह से खंडन किया है। कृष्ण जन्माष्टमी पूरे देश में धूमधाम से मनाई जा रही है। राजधानी दिल्ली में सुबह से ही मंदिरों में भक्तों की भीड़ लगनी शुरू हो गई है। वहीं पुलिस प्रशासन की ओर से जन्माष्टमी के पर्व पर मथुरा में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। कृष्ण जन्मभूमि परिसर की सुरक्षा में CRPF, LIUIB, black cat commando, PS PSC और सिविल पुलिस के जवानों की तैनाती की गई है। इसके साथ ही महिला पुलिस और ट्रैफिक पुलिस को भी सुरक्षा में लगाया गया है। कृष्ण जन्मभूमि को तीन जोन में बांटा गया है। जन्मभूमि के अंदर का हिस्सा रेड जोन, चार दीवारी के बाहर का इलाका येलो जोन और परिसर के बाहर ग्रीन जोन बनाया गया है। इसके साथ ही पूरे परिसर को चौदह सेक्टरों में विभाजित किया गया है। परिसर के पास बैरिकेडिंग लगा दी गई है। बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की कोई असुविधा ना हो, इसके लिए पुलिस सहायता केंद्र भी बनाए गए हैं। विश्व हिंदू परिषद की फायर ब्रांड नेत्री साध्वी प्राची ने पीएम के उस बयान पर कड़ी आपत्ति जाहिर की है, जिसमें उन्होंने गोरक्षा के नाम पर कुछ लोगों द्वारा गोरख धंधा चलाने की बात कही थी। उन्होंने कहा कि पीएम को ये नहीं भूलना चाहिए कि गोरक्षकों के दम पर ही वे पीएम बने हैं। उन्होंने कहा कि गोरक्षक अपना सिर कटाने को सदैव तैयार रहते हैं, मगर सत्ता की कुर्सी पर काबिज होने वाले नेता शैक्षिक सुख पाते ही आरोप प्रत्यारोप मरने लगते हैं। विश्व हिंदू परिषद के स्थापना दिवस पर बुधवार को हदिहाल में आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होने आई साध्वी प्राची ने आक्रामक लहजे में कहा कि देश अहिंसा के पुजारी महात्मा गांधी के चरखा चलाने से नहीं आजाद हुआ था, बल्कि सरदार भगत सिंह सुखदेव जैसे वीरों की कुर्बानी से हुआ। कोर्ट के आदेश के बावजूद महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने 20 फीट से ऊंची दही हांडी लगाने का ऐलान किया है। थाने शहर में एमएनएस ने 20 फीट से ऊंची मानव पिरामिड बनाने पर 11 लाख रुपए का इनाम देने का ऐलान भी किया है। मुंबई में भी कुछ जगहों पर एमएनएस इसी तरह 20 फीट से ऊंची दही हांडी बांधने वाली है। मुंबई पुलिस ने पहले ही एन मुंबई पुलिस ने पहले ही एमएनएस के दही हांडी उत्सव समितियों को नोटिस जारी कर कोर्ट के आदेश का पालन करने को कहा है। बुधवार को सुप्रीम कोर्ट का आदेश आने के बाद राज्य के अतिरिक्त मुख्य सचिव केपी बख्शी ने कहा कि सभी दही हांडी उत्सव समितियों को सर्कुलर भेज दिया गया है। आदेश का उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। उधर मनसे अध्यक्ष राज ठाकरे ने इसका विरोध करते हुए कहा कि त्योहार उत्सव के रूप में ही मनाया जाना चाहिए। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कहा कि cabin crew पद के लिए उनके आवेदन को Jet Airways ने किसी जमाने में ये कहते हुए खारिज कर दिया था कि उनका व्यक्तित्व कुछ खास नहीं है। टेलीविजन अभिनेत्री से नेता बनी स्मृति ईरानी ने मजाकिया अंदाज में आवेदन खारिज करने के लिए Jet Airways का धन्यवाद किया और कहा कि वहां नौकरी नहीं मिलने के बाद उन्होंने McDonald's में नौकरी कर ली और उसके बाद जो हुआ वह सारी बातें इतिहास का हिस्सा है।
उन्होंने एक समारोह में कहा, मुझे नहीं पता कि बहुत से लोगों को इस बात की जानकारी होगी कि सबसे पहले मैंने कौन सी नौकरी चाही थी। मैंने Jet Airways में cabin crew के लिए आवेदन किया था, लेकिन मुझे खारिज कर दिया गया। मुझे बताया गया कि मेरी personality अच्छी नहीं है। आवेदन खारिज करने के लिए आपका धन्यवाद। भारतीय वायु क्षेत्र में उड़ान भरने के दौरान जल्द ही यात्रियों को वाईफाई की सुविधा मिल सकती है। सरकार ने बुधवार को संकेत दिए कि आने वाले कुछ दिनों में इस संबंध में फैसला होने की संभावना है। नगर विमानन सचिव आर एन चौबे ने विमानों में उड़ान के दौरान वाईफाई सुविधा उपलब्ध कराने संबंधी एक सवाल के जवाब में बताया, मैं आपको 10 दिनों में अच्छी खबर दे सकता हूं। इस समय यात्रियों को भारतीय वायु क्षेत्र में उड़ान भरने के दौरान मोबाइल फोन और इंटरनेट का इस्तेमाल करने की अनुमति नहीं है। चौबे ने बताया, इस बात की काफी संभावना है कि अगले 10 दिनों में भारतीय वायु क्षेत्र में वाईफाई चलाने की अनुमति दे दी जाएगी। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में अमेरिकन यूनिवर्सिटी पर हुए आतंकवादी हमले में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि 14 घायल हो गए हैं। यूनिवर्सिटी में तमाम स्टूडेंट्स और टीचर फंसे रहे। मौके पर पहुंचे सुरक्षा बलों ने मोर्चा संभाल लिया। दोनों हमलावर मारे जा चुके हैं। फायरिंग अब बंद हो गई है। अभी तक किसी आतंकवादी संगठन ने हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है। घायलों में तीन महिलाएं भी हैं। बताया जा रहा था कि करीब पंद्रह आतंकवादी बुधवार शाम को दारुल अमन रोड स्थित यूनिवर्सिटी कैंपस में घुस गए। स्थानीय मीडिया के मुताबिक यूनिवर्सिटी के पास जबरदस्त धमाके की आवाज सुनाई दी। इसके बाद घटनास्थल के पास फायरिंग की आवाज भी सुनी गई। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए Metro TV से। तब तक के लिए नमस्कार।